देश के सबसे उवा सांसद के तोर पर और और साथ ही सा, 2019 में अपनी पार्टी बना कर प्रदेश की सियासत में एक अलग तरह की राजनी थी, और जिस तरह के हालात 2019 में पैदा हुए थे, उन हालातों के लिए अगर बात करें, कहीं न कहीं, जन्लाइक जन्ता पार्टी की जो समीकरन बदल चुके हैं अब ऐसे में जचपा किस तरह से 2024 के रण के लिए तैयारी कर रही है मेरे साथ बात करने के लिए प्रदेश के पूरु मुक्हमंत्री दुशन चटाला साह माजूद है 2019 के समीकरन और थे सर रापा गठवंदन में गए लेकिन अब परिस्तितियां तब्दील हो गई एक अब जचपा की क्या तैयारी है 2024 के लिए किस तरह की तैयारी लोकसभा के रण के लिए पिन जहा लोकसभा के चुनाव की बात है 2019 के अंदर ना तो हमारा सिंबल फिक्स था हमें टंपरेरी सिंबल चपल का मिला उसको अंतिम व्यक्ति तक नहीं पहुचा पाई मैदान में आमादमी पार्टी के साथ उतरें आमादमी पार्टी के 50,000 से भी कम वोट आई हम साथ सीटों पर लड़ें 6.5 लाख से उपर टोटल दोनों पार्टियों के लगबग 7.5 लाख वोट आई उन परस्तितियों में एक बड़ा चुनाव जब पुलबामा और ये सारे इशूस थे तब मैं मानता हूँ एक इंपक्टफूल इलेक्शन नहीं रहा आज की परस्तिती में हमारा लगबग साड़े चार साल का गौर्मेंट का परफॉर्मेंस है जो हमने कमेरे किसान के लिए काम करें चाहे 14 फसले MSP पर हो चाहे DBT के माद्यम से एक लाख करोड रुपया किसान के खाते में देना हो चाहे 20,000 किलोमेटर सडकों का सुधारिकरन हो ये सारे एस्पेक्स है जो लोकसभा में जाएंगे और दूसरी चीछ मेरा ये मानना है कि अर्याना ने 10 सांसद कॉंग्रेस को भी दिये है 10 BJP को भी दिये है उन परस्तितियों में स्टेट ने देखा है कि जब स्टेट की अवाज नहीं जाएगी अवाज अर्याना की पारलेमेंट में नहीं गुंजेगी तो डारेक्टली इंडारेक्टली उसका जो नुकसान है वो स्टेट को भुगतना पड़ता है जब मैं सांसद था ट्रेक्टर को कमर्शल वहिकल बनाया मैं ट्रेक्टर लेके पारलेमेंट में गया तो सेंटर गॉर्मेंट ने विड्रॉ किया किसी बीजेपी या कॉंग्रेस के सांसद ने उस समय वाज नहीं उठाई आज भी यही हुआ है आज की परस्तिती में पांच साल में आप डिबेट्स उठा लीजिए आप जीरो आवर कोश्चन आवर उठा लीजिए कहीं भी पारलिमेंटरी डिसकुशन में अरियाना एस अ स्टेट नहीं गुँझा और हमारा इस बार का इश्यु भी यही है कि अरियाना की आवाज को पारलिमेंट में जगे दो और आवाज अरियाना की जब गुझेगी तो अपने आप अरियाना के लिदीकारों की सरक्षा होगी कुछ फैसले होते हैं सर दो ही परिणाम निकलते हैं या तो फैसलों पर पच्टाना पड़ता है या बहुत बहुत जादा खुशी होती है 2019 में एक फैसला किया गया था भार्ची जनता पार्टी के साँ जाने का आज की परिस्तिती में चीजे बदल गई गटबंदन तूट गया क्या इन हालातों के बारे में पहले से दुशन चोटाला को पता था कि यह होने वाला है और आज की परिस्तिती में अगर बात करें उस फैसले पर कोई मलाल या क्या कोई अलाइंस पर्मनेंट है अलाइंस एक अरेंजमेंट है जो दोनों पार्टी के विजन को रस्ता देता है आगे चलने के लिए जो इलेक्टरॉल को उनने कमिट किया है उसको फुल्फिल करने के लिए साड़े चार साल में एक भी ऐसा वादा नहीं है जो हम टच ना कर पाए हो या पूरा ना कर पाए हो इवन बुड़ापा पेंशन देश में सबस्यादा कहीं है तो तीन अजार उपे अर्याना में है पचास परसेंट वोमन रेजर्वेशन है परदेश के अंदर सेवेंटी फाइफ परसेंट कानून हमने लागू किया कानूनी तोर पर और सुप्रीम कोट में भी लड़ेंगे जीतेंगे आज जब बात करते हैं कि परदेश के अंदर सडकों के इंफ्रस्रक्चर को सुधार बहुत मनिस्टर्ज रहे होंगे बहुत लोगों ने पीड़लीडी देखा होगा आप इतियास उठा के देखो सिर्फ एक काम होता था नई सडक नई सडक नई सडक नई सडक के माध्यम से स्कूल बनाने की पाइलेट ट्रेन हो देश का पहला स्काइडाविंग इंस्टिट्यूट जो है महंदरगड में लाणा इंडस्ट्रियल डवलप्मेंट में 40,000 करोड का निवेश कोई छोटा नहीं होता बहुत चीजे हमने करी है जनता के बीच में जाएंगे समझाएंगे और मैं मानता हूँ कि अब लोग भी देखते हैं कि अवाज को पारलेमेंट में वही रख पाते हैं जो उनकी समस्या से वाकिफ होते हैं तो लोग जनमत देंगे और जहां आपने कहा कि पस्ताना पड़ता है और ये करना पड़ता है मुझे नहीं लगता कि रा टिकेट ना मिले तो तो पस्ताया हुआ पूरी डेडिकेशन आपने आपके पिता ने एंडिये की मीटिंग्स में भी आप शामिल हुए ऐसी परिस्तिती में क्या एंडिये के अंदर हमने सयोगी बंकर नहीं रहे बारते जनता पार्टी तो आज भी राज चला रही है की भाषा लागू करने पीजेपी का एजंडा नहीं था हमारा था करवाई हमने एच्टाइट के पेपर जो थे जो साढ़े तीन सो किलोमेटर बस यातरा के बाद होते थे उनको विदिन 50 किलोमेटर रेडियेस लाना हमने करवाई ठेकेदारी पर्था बंद करने आज आप नहीं समझेंगे आप आम बच्चे से पूछिए कि उसको दो दो तीन तीन महिनों की तंखा देके ठेकेदार को नौकरी लगना पड़ता था यह पॉलिटिकल से पारिश से लगना पड़ता था आज उसको पूरी तोर पर समाप्त करकर रोजगार निगम का निर्मान किया ज निगरी उलेक्टरोल नों जाते हैं और उसको पांच को हम दसले जाते हैं पच्चेस ले जाते हैं पेंतिस ले जाते ही तो मैं सिंगल उजौर्टी में पार्टी को ले आते हैं क्या मारा टार्गेट यह नहीं होना चाहिए और एक चीज मैं बताऊं एक कावत अपने पेड़ के नीचे बैठे हैं पेड़ के नीचे पेड़ नहीं उगता आप किसी पेड़ को दूसरे पेड़ के नीचे बढ़ते वे नहीं देखोगे आज मुझे लगता ही अफसर है दस लडएंगे आगे 90 लडएंगे हमें भी ग्रोथ मिलेगी दस से हम और नंबर्स बढ़ाएंगे अलाइंस में रहते तो शायद हमारे नंबर्स औफ विदानसवा कंटेस्टिंग सीट कम रह जाते आपका एक हालक पॉलेटिकल समझ है बीजेपी चार सो पार का नारा दे रही कि इंदर के परिपेक्ष में सर क्या कहेंगे आप खुद ही असली ना तो आपको मुस्कराता हूं देखो इंदरा गांधी जी देश की प्रधान मंतरी रही दो बार तीसरा इलेक्टरोल इलेक्षन गया 77 में उस समय के कॉंग्रेस अध्यक्ष ने नारा दिया इंडिया इंदरा इंदरा इंदिया क्या रजल्ट आए इंदरा गांधी जी स्वयम चुना भारे कॉंग्रेस बुरी तरह आदी मुरार जी जिसाई देश के प्रधान मंतरी बने आज 400 पार की बात जो कर रहे हैं वो क्या 10 से 15 सीट कर लेंगे अरियना में दस है कमी होगी 25 राजस्तान में है 27 तो नहीं हो सकती 20 आए 15 आए आप मुझे स्टेट्स बताईए जहां नंबर बढ़ रहे हैं आज 17 विपक्स के पास यूपी में है मैं नहीं मानता कि बीजेपी साथ भी टच करेंगे आज राज उत्ताम बात करें सदन स्टेट की तामिलाड केरला उड़ी सा मुझे नहीं लगता कहीं खाता भी खुल रहे हैं तो यह सारी प्रस्तितियां देखते वे बहुत बड़ी बात है और इस तरह के तो पॉलिटिकल नारे अरियना में भी दिये पिछेतर पार का क्या रेजल्टा है चालीस पे आगए क्या कहेंगे सर राज जो लोग गठबंदन के समय में आपका खुलकर बिरोध करते थे मैं चौदरी विरेंदर सिंग की बात कर रहा हूं वो भी पार्टी छोड़कर कॉंग्रिस में चले गए सर क्या कहेंगे तो प्राव शुरू हुए हैं कि मौसम आते रहे पॉलिटिकल आइडोलोजी के साथ जुड़के चलने वाले लोग जो होते हैं वो लंबा चलते हैं जो अपनी आइडोलोजी को कैसे जगे मिले उस पे जलते जनता भी फिर आगे एलेक्शन में उनको जवाब देती है सर, 2019 के बाद जजपा फास्टेस ग्रोइंग पार्टी के तौर पर कारे करता हूँ, नेता हूँ, एक जॉइनिंग्स का दौर लगा था लेकिन अब एक समय आया है कि परिस्तितियां देखकर नेता जो है घर बदलते नजर आ रहे हैं आपके कई नेता जो हैं पिछले कुछ करना है कि परदेश को आगे लेकरता है, हम रुकेंगे नहीं, और जो लोग आएंगे आगे वो हमारी ताकत भी बढ़ाएंगे, वो हमें संक्ठित मजबूती भी देने का काम करेंगे, और जो गए हमें तो शुब काम नहीं देता हूँ, उनके बविश्य के लिए, इस चु करला करनाटका से आके विरोध तो नहीं कर रहा हूँ, गुसा होगा किसी चीज का मन में, आके एक्सप्रेस नहीं करेंगे तो कब बताएंगे, उनी ने मेरे को सांसद बनाया था पत्चीस साल की उमर में, उनी ने मेरे को 31 में अमेले बना कर उपमुखे मंतरी के पदपर ब पार्टी से जुड़कर इस तरह के विरोध में आते हैं, और प्लैनिंग होती है कही पॉलिटिकल पार्टी की, ये विरोध तो मुझे लगता है बंसिलाल जी ने भी देखा, चोधरी देविलाल जी ने भी देखा, ओंप्रकास चोटाला जी ने भी देखा, जो भी सत्ता मे रहा है, उसका एक ना एक पक्ष तो विरोध जरूर करता है, मगर जनता बहुत जागरुक हो चुकी, आज कल मीडिया, शोशल मीडिया के माद्यम से ये चारी सारी चीजे देखती भी है, समस्ती भी है, और उसके उपर फिर एक्षिन भी इंप्लिमेंट करती है, एक चर्च ये देखा, आप जैसे एक साथी ने पूछा, कि क्या दोनों एक हो सकते हैं, और चौधरी अजे सिंग चोटाला जी ने हमेशा एक चीज कहीं, ये मेरा काम नहीं है, घर के बड़े का काम है, वो बुलाएंगे तो देखें, इसके सिवाए ना तो पार्टी के मर्जर की, वि जिरूरत है, लोगों की सोच हो सकती है, कुछ भी, हमारा काम जिनना एक जमता पार्टी को ताकत देने हैं, निरंतर हम अपनी ताकत पढ़ा रहे हैं, आपने लुकसभा के लिए रण की बात करी की दस की दस सीटों पर कैंडिडिट उतारेंगे, आप ही नहीं कहा था कि करनाल की, कब तक उमीदवार आप भी उतार रहे हैं और कॉंग्रेस की सूची अभी तक नहीं आई, लगा अतार मंतन हो रहे हैं, अगर हमारी त्यारी है, और हमारी त्यारी के अंदर मजबूती के साथ, हम सभी साथी जितने मैदान में उतरेंगे, उनको लेके भी चलेंग और मैं ही मानता हूँ, चाहे करनाल हो, चाहे रोतक हो, चाहे इसार हो, चाहे बिवानी हो, सभी सीटों पर पालिटी मुझबूती से जुनाव रहे हैं. ऐसे में तमाम चर्चा जो है, वो दुशन चटाला की और से की गई है, और जीत का दावा जो है, वो किया गया है. कैमरा परसन जातिन के साथ, वेपिन परमार, इंडिया न्यूज, चंडिकर.